नमस्कार, आप सभी को स्वाद kadai ka में आपका स्वागत है। और आज हम बना रहे हैं थोड़े से नए तरीके से पालक पनीर की सब्ज़ी। बहुत ही टेस्टी लगती है, वो तरीका तो थोड़ा पुराना हो चुका है। हमने ऑयल गरम किया है, सरसों के तेल में बनाइएगा, ये मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है। तो हमने उसमें एक चम्मच जीरा डालकर और थोड़ा सा भून लिया था। फिर उसमें देखिए हमने आठ दस कलियाँ लहसुन की ली हैं और उनको भूनेंगे। मेथी का और जो लहसुन का फ्लेवर होता है वो बहुत ही टेस्टी आता है। तो ये जब हम लहसुन को अच्छी तरीके से भूनेंगे, जब ये आधा पिंक हो जाए तो अब हम इसमें प्याज ऐड कर देंगे। और प्याज ऐड करने के बाद हम इसको थोड़ा सा भूनेंगे। प्याज को ज़्यादा लाल नहीं करना है, बस थोड़ा सा भूनना है ताकि जितनी ये प्याज है उसमें से कोई कोई दाना हमें गुलाबी नज़र आने लगे। बस इतना भूनने तक यूज़ करना है। अब इसमें हमने की दी है तीन हरी मिर्च और जो कट करके डाल दी है। अगर आपने बच्चों को खिलाना है और बच्चे पसंद नहीं करते तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। अब इसको हम चलाएंगे और चलाते हुए ये देखिए ये लगभग भुनी भुनी सी हो गई है और ज़्यादा नहीं भूननी है। गैस को कर देंगे बिल्कुल मंदा। उसके बाद एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और थोड़ी सी अदरक, इस इन दोनों को मिलाएंगे। तो ये वाली जो हमने लाल मिर्च ली है ये हमने ली है कश्मीरी मिर्च, थोड़ा सा कलर देने के लिए। अब टमाटर डालकर अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। गैस हमने मंदी ही की हुई है। और ये देखिए ये जो हमने जितना मसाला डाला है वो लगभग भून चुका है। तो थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे और पानी ऐड करने के बाद हम डाल रहे हैं इसमें मसाले। एक चम्मच लाल मिर्च, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक डेढ़ बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच नमक और ये गरम मसाला डालेंगे हम आधा चम्मच। तो इन सबको मिला लेंगे। अब मिलाने के बाद हम इनको मसाले को अच्छी तरीके से भून लेंगे। तो ये देखिए इसमें हमने क्या किया है कि वो जो पेस्ट है ना वो नहीं बनाया है, पेस्ट नहीं बनाया है, सिर्फ इसको वैसे ही यूज़ करेंगे। और अब ये देखिए ये भुन गया और भुनने के बाद ये देखिए बिल्कुल ऑयल छोड़ चुकी है। और अब इसके अंदर डालेंगे पालक। हमने 250 ग्राम पालक लेकर उसको बारीक बारीक काट कर, मतलब पहले धो लिया था फिर बारीक बारीक काट लिया था। और अब इसको हम चलाएंगे और अच्छी तरीके से चलाएंगे ताकि जो इसके अंदर का ऊपरी पानी होता है वो थोड़ा सा सोख कर जाए और ये नरम हो जाए। ये नरम होने लगता है तो थोड़ा सा पानी छोड़ने लगता है। तो अब हम इसको थोड़ी देर पकने देंगे।
ताकि हमें लगे कि ये कम से कम फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा पक चुका है। तो ये देखिए, हमने सिर्फ दो तीन मिनट ही इसको तेज़ गैस पर रखा है, इसने पानी भी छोड़ा है और ये बहुत अच्छी तरीके से पक चुका है। तो पकने के बाद अब हम इसको पहले अच्छी तरीके से चला लेंगे और पनीर को भी हमने काटा नहीं है, पनीर के हमने बड़े-बड़े रफल से टुकड़े हाथ से ही मैश करके कर दिए हैं और अब हम इनको मिला लेंगे। जी हाँ, बहुत जल्दी बन जाता है ये और बहुत अच्छे फ्लेवर में हो जाता है। और सबसे बड़ी बात कि ज़्यादा कोई वो नहीं है कि प्रॉपर पीस काटने हैं, क्या काटने हैं, हाँ लेकिन लगता बहुत टेस्टी है। तो ये हमारा तैयार हो चुका है और अब इसको सर्व करने के लिए मैं बाउल में डाल रही हूँ। इतनी देर में आपने क्या करना है, चैनल सब्सक्राइब करना है और मुझे बताना है कि ये वीडियो आपको कैसी लगी है। तो ये आप हमें ज़रूर बताइएगी, आपकी बताना या चैनल सब्सक्राइब करना हम लोगों के लिए मोटिवेशन का काम करता है। इसको आप चाहें तो पूरी के साथ खा सकते हैं, पराठे के साथ खा सकते हैं, ये टेस्टी लगता है। और अगर इसको नमकीन चावलों के साथ ट्राई करेंगे तो सच में आपको लगेगा कि हमें तो पता ही नहीं था कि ये इतना टेस्टी लगता है। तो मेरी रिक्वेस्ट पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट्स ज़रूर दीजिएगा। अब मिलेंगे अगली वीडियो में। बाय।